Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. बाल विकास के अंदर थर्ड यूनिट चल रही है हमारी, तो आप लोग तैयारी करके आए होंगे। आज मैंने आप लोगों के लिए जो चैप्टर दिया था वो था समायोजन। आप लोग टॉपिक पढ़ के आए होंगे, तो चलिए आकलन करेंगे कि आप लोग कितना अच्छे से इसको याद करके आए हैं। क्वेश्चन वन देखिए, व्यक्तित्व के समायोजन में निम्न में से जो तत्व बाधक है वह है भगनासा, आशा, उत्साह या खेल। तो यहाँ पर कौन सा तत्व बाधक है समायोजन के? तो यहाँ आंसर क्या होगा कि समायोजन के लिए बाधक तत्व जो होगा वो क्या होगा, ए, बी, सी या डी। तो यहाँ बिल्कुल आंसर होगा भगनासा, ठीक है, जिसे हम कुंठा कहते हैं, इंग्लिश में हम कहते हैं फ्रस्ट्रेशन। तो ये क्या होता है थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ कि जब कोई, कोई भी व्यक्ति होता है वो बार-बार कोशिश करता है और अपने काम में सफल नहीं हो पाता है तो वह भगनासा, कुंठा या फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाता है। चलिए, आई होप आपका सही होगा ये आंसर। भगनासा का अर्थ है किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न, थोड़ा सा यहाँ पर लाइन थी, उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव। तो ये कथन किसका है? ऑप्शन है गुड का, गैरेट का, कैट्स का या मन का। तो दोबारा से सुनिए, डेफिनेशन किसकी है यह है कि भगनासा का अर्थ है किसी इच्छा या आवश्यकता में पड़ने, बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव। किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव भगनासा है। यह कथन किसके हैं? तो यहाँ यह कथन जो है वह किसने कहा? तो यह तो जिसको याद है वो आंसर लगा लेंगे, जिसको नहीं है वो इसमें सोचने की जरूरत ही नहीं है। ये कथन है गुड का, ठीक है। गुड कहते हैं कि भगनासा का अर्थ किसी इच्छा या आवश्यकता में पड़ने से उत्पन्न होने वाला क्या है, संवेगात्मक तनाव है। समायोजन न कर पाने का कारण है द्वंद्व, तनाव, कुंठा या उपरोक्त सभी। तो सोचिए फटाफट से इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो आप लोगों ने सोच लिया होगा, तो यहाँ पर क्या रहेगा कि समायोजन ना कर पाने का कारण द्वंद्व भी है, तनाव भी है, कुंठा भी है। ये सभी जो है वह समायोजन ना कर पाने के कारण है। अब चलिए मैं इनमें से थोड़ा सा आपको बता देती हूँ। ये एक जैसे ही शब्द लगते हैं लेकिन फिर भी इनमें अंतर होता है। तो ये द्वंद्व क्या होता है? द्वंद्व यानी कि संघर्ष, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट होता है। जब व्यक्ति के सामने दो एक जैसी परिस्थितियां हों, ठीक है, और वह यह उसे सोचना पड़ जाए कि वह ये काम करे या ये काम करे, तो ये मन में क्या चलता है? संघर्ष चलता है, अंतर्द्वंद चलता है, तो वही होता है द्वंद्व, ठीक है। समान अवसर उपस्थिति हो और फिर उसे चयन करना पड़े कि कौन सा सही है। कई बार ऐसी सिचुएशन आती है कि दोनों ही तरफ वह जाना चाहता है, तो यह चलता है मन के अंदर अंतर्द्वंद। नेक्स्ट, तनाव क्या होता है कि जब व्यक्ति जो होता है वो समय की मांग के अनुसार काम नहीं कर पाता है, जब वह समय की मांग की पूर्ति नहीं कर पाता है तो वह क्या होता है? टेंशन का शिकार हो जाता है, तनाव का शिकार हो जाता है। अब कुंठा की बात मैंने आपको अभी ही बताई थी। भग्नाशय या कुंठा क्या होता है कि जब बार-बार सफलता नहीं मिलती है तो व्यक्ति भग्नाशय या कुंठा का शिकार हो जाता है। चलिए, विद्यालय में शिक्षक बालकों के समायोजन के लिए कार्य नहीं करेगा। व्यक्तिगत शिक्षण की व्यवस्था करना, संवेगात्मक स्थिरता लाने का प्रयास करना, कठोर दंड देकर कार्य करवाना या सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करना। विद्यालय में शिक्षक बालकों के समायोजन के लिए कार्य नहीं करेगा, तो यहाँ जो कार्य करेंगे समायोजन के लिए उनको आप टिक लगा लीजिए, जो बचेगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है। तो देखिए, व्यक्तिगत शिक्षण की व्यवस्था करना, संवेगात्मक स्थिरता लाने का प्रयास करना, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करना, तो ये तो समायोजन के लिए एक टीचर जो है वह बालकों के लिए करेगा, लेकिन कठोर दंड देकर कार्य करवाना ये तो बहुत ही गलत बात है, इसे Adjustment नहीं होगा, ना ही वो बच्चा जो है उस चीज को समझ पाएगा और ना ही समायोजन कर पाएगा। किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव कहलाता है। भग्नाशा, संघर्ष, तनाव या उपरोक्त सभी। क्या पूछा है यहाँ कि किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव कहलाता है। तो जहां हमने डेफिनेशन अभी देखी थी थोड़े ही समय पहले कि ये जो डेफिनेशन है वो गुड की है, तो गुड ने किसके लिए कहा था? बिल्कुल भग्नाशा के लिए कहा था।
मनस्तापी बालकों की समस्या नहीं है। सीखने की धीमी गति, अमूर्त चिंतन का अभाव, मौलिकता या शारीरिक दोष। मनस्तापी बालक, इसकी समस्या नहीं होगी। सीखने की धीमी गति, सीखने की धीमी गति होगी या नहीं होगी? बिल्कुल होगी। अमूर्त चिंतन का अभाव, बिल्कुल उसके अंदर अमूर्त चिंतन का अभाव होगा। नेक्स्ट है शारीरिक दोष, यह भी पाया जाएगा, लेकिन मौलिकता जो है वह मनस्तापी बालकों की समस्या नहीं है। ठीक है, आंसर क्या होगा? मौलिकता। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, निम्न में से वह कारक जो असामाजिक बालक की पहचान कराने वाला है। ये क्या है? असामाजिक बालक की पहचान कराने वाला है। अस्थिर संवेग, उत्साह, चतुराई या विद्वता। तो एक असामाजिक बालक है तो उसकी पहचान कैसे हो सकती है? क्या वो विद्वता यानी हर चीज में विद्वान होगा, चतुर होगा, उत्साह होगा उसके अंदर, या अस्थिर संवेग होगा? तो यहाँ आंसर क्या होगा? ये सभी सामाजिक बालक की पहचान है कि उसके अंदर उत्साह होगा, चतुराई होगी, विद्वता होगी, परंतु अस्थिर संवेग जो है वह असामाजिक बालक की पहचान है, ना कि सामाजिक की। निम्न में से समायोजन का तरीका नहीं है और वो क्या है? मनोविश्लेषण, कुशिक्षा, पुनर्शिक्षा और मनो अभिनय समायोजन का तरीका नहीं है। तो देखिए जब भी नहीं क्वेश्चन आ जाता है, आपके क्वेश्चन में नहीं शब्द आ जाता है, तो सबसे पहले काम क्या करना है आपको, कभी भी कि इस नहीं को आप पॉजिटिव में बदल कर और टिक लगा लें तीनों आंसर पर। ठीक है, जब आप कंफ्यूज हो जाते हैं, जब की बात कर रही हूँ कि समायोजन का तरीका है तो क्या-क्या तरीका है उनको आप टिक लगा लें, जो बचेगा फिर उसको अपने क्वेश्चन से मैच करें। तो निम्न में से समायोजन का तरीका नहीं है तो वो क्या है? मनोविश्लेषण, कुशिक्षा, पुनर्शिक्षा या मनो अभिनय। तो यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया कि निम्न में से समायोजन का तरीका है, तो कौन-कौन से तरीके हैं? देखिए मनोविश्लेषण तरीका है, पुनर्शिक्षा है, मनो अभिनय, परंतु कुशिक्षा, कु मतलब बुरा, बुरी शिक्षा, ये तो समायोजन का तरीका नहीं है। विचलन, विचलनात्मक व्यवहार समायोजन के लिए होता है अच्छा, बुरा, सहयोगी या उपरोक्त सभी। तो कैसा होगा? विचलनात्मक व्यवहार, विचलन करने वाला, एक जगह ना टिकने वाला, ऐसा व्यवहार समायोजन के लिए कैसा होगा? तो सोचिए कैसा होगा।
तो आपने सोच लिया होगा ऐसा व्यवहार जो है वो कैसा होगा? बुरा होगा, ठीक है, बुरा होगा ऐसा व्यवहार, विचलनात्मक व्यवहार। नेक्स्ट है समायोजन की प्रक्रिया है स्थिर, गतिशील, मानसिक या स्थानापन्न। समायोजन की प्रक्रिया जो है वह कैसी है? फटाफट से सोचिए इसका सही आंसर। तो आप लोगों ने सोच लिया होगा इसका आंसर। चलिए अब इसके सही आंसर पर पहुँचते हैं कि समायोजन की प्रक्रिया जो है वह कैसी है? गतिशील है, ठीक है। परिस्थितियों से तालमेल बिठाने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? समायोजन कहते हैं। तो ये गतिशील हुई। क्या होता है समायोजन, थोड़ा सा इस पर बात कर लेते हैं कि समायोजन जो है वह कैसी है? निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने वातावरण के बीच संतुलित बनाए रखने के लिए व्यवहार क्या करता है? चेंज करता है, ठीक है, जिससे कि वह उस परिस्थिति को समझ सके और उसी के अकॉर्डिंग काम कर सके। जैसे हम सभी करते हैं कि अपने कार्यों की पूर्ति के लिए जैसी परिस्थितियाँ होती हैं उसके उससे अपना समायोजन बैठा लेते हैं। तो यही होता है समायोजन, ठीक है, जिससे कि व्यक्ति जो है वह जैसी भी कंडीशन होती है उससे अपना तालमेल बिठा सके। यही प्रोसेस समायोजन कहलाती है। समायोजन की प्रक्रिया है, तो ये भी दोबारा से आ, आ गया है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट है समायोजन दूषित होता है कुंठा से, संघर्ष से, उपरोक्त दोनों से या धन से। तो समायोजन जो है वह दूषित होता है। कैसे होता है? समायोजन जो है वह दूषित होता है, बिल्कुल कुंठा और संघर्ष दोनों से ही दूषित होता है। कल्पना की अधिकता के कारण दिवा स्वप्न देखने वालों को कहते हैं समायोजित व्यक्ति, असमायोजित व्यक्ति, बुद्धिमान व्यक्ति या उपरोक्त सभी। तो जिस व्यक्ति के अंदर कल्पना की अधिकता हो और केवल दिवा स्वप्न जो है वह देखे, तो ऐसा व्यक्ति जो है वह समायोजित तो नहीं हो सकता। ऐसे व्यक्ति को क्या कहेंगे हम? ऐसे को कहेंगे असमायोजित व्यक्ति। बुद्धिमान नहीं हो सकता, ठीक है, तो उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन भी नहीं होगा।
विद्यालय में शिक्षक बालकों के समायोजन के लिए कार्य नहीं करेगा, कठोर दंड देगा, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करेगा, व्यक्तिगत शिक्षण संवेगात्मक स्थिरता लाने का प्रयास करेगा। तो मैंने आपको बताया कि जब भी क्वेश्चन में नहीं आता है सबसे पहले उसको पॉजिटिव बना लें। विद्यालय में शिक्षक बालकों के समायोजन के लिए क्या-क्या कार्य करेगा? कठोर दंड देगा? नहीं, कठोर दंड तो नहीं देगा। सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करेगा? बिल्कुल करेगा। व्यक्तिगत शिक्षण भी देगा, संवेगात्मक स्थिरता लाने का प्रयास भी करेगा। तो क्या नहीं करेगा? आंसर क्या आ जाएगा आपका? कठोर दंड देगा। यह जो है नहीं करेगा वो कार्य समायोजन के लिए। व्यक्तित्व का कुसमायोजन प्रकट करता है झगड़ालू प्रवृत्तियों में, पलायनवादी प्रवृत्तियों में, आक्रमणकारी के रूप में या उपरोक्त सभी। तो व्यक्तित्व का जो कुसमायोजन है वह प्रकट करता है। कैसे पता लगाएंगे कि वह व्यक्ति जो है वह एडजस्ट नहीं कर सकता, वह कुसमायोजित व्यक्ति है? तो उसकी जब हम देखेंगे झगड़ालू प्रवृत्ति, उसका फटाफट से पलायन कर जाना, उसका आक्रमणकारी व्यवहार, इन सभी से व्यक्तित्व का कुसमायोजन दिखाई पड़ता है। कुसमायोजित व्यक्तित्व के लक्षण हैं मन व बुद्धि स्थिर, मन व बुद्धि अस्थिर, प्रसन्नता या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कु का अर्थ ही होता है बुरा, ठीक है, और समायोजित ना कर पाना। ऐसे व्यक्तित्व के लक्षण क्या रहेंगे? मन व बुद्धि स्थिर रहेगी ऐसी, मन व बुद्धि अस्थिर रहेगी जिसकी प्रसन्नता होगी, या इनमें से कोई नहीं। तो प्रसन्नता तो बिल्कुल नहीं होगी। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? यहाँ रहेगा ऐसे व्यक्ति का मन और बुद्धि जो है वो कैसी रहेगी? अस्थिर रहेगी। समायोजन करने वाले व्यक्ति का लक्षण है संतुलन, संतुष्टि व सुख, समाज के अन्य व्यक्तियों का ध्यान, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आंसर जो है वो बहुत ही सटीक है कि ये सभी जो हैं वह व्यक्ति के लक्षण होते हैं जो व्यक्ति समायोजन कर लेता है, संतुलन, संतुष्टि व सुख, समाज के अन्य व्यक्तियों का ध्यान, ये सभी रहते हैं। ठीक है, समायोजित व्यक्ति का जो दृष्टिकोण होता है, एटीट्यूड होता है, वो कैसा होता है? पॉजिटिव होता है। समायोजित व्यक्ति का व्यवहार जो है वो सामाजिक होगा, संवेगात्मक रूप से स्थिर होगा, वह धैर्यपूर्ण आचरण करता होगा, महत्वाकांक्षी होगा, लक्षण उद्देश्य उसके बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देते होंगे, मानसिक रूप से वो संतुलन बिठाने में समर्थ होगा, ठीक है। समायोजित व्यक्ति उचित माध्यम से अपने उद्देश्यों की प्राप्ति जो है वह करता है। तो इतने सारे लक्षण जो हैं वो समायोजित व्यक्ति के होते हैं। वहीं पर अगर हम कुसमायोजित व्यक्ति की बात करें तो बिल्कुल इसका अपोजिट होगा, उसका जो एटीट्यूड होगा वो नेगेटिव होगा। विपरीत परिस्थिति आने पर क्या करेगा, घबरा जाएगा, वहां से भाग लेगा। मानसिक रूप से असंतुलित होगा, दूसरों के प्रति तो हमेशा ही कैसे रहेगा, बदले की भावना में ही भरा रहेगा वो तो। अपने उद्देश्यों को अनुचित माध्यम से प्राप्त करेगा, ठीक है, संवेगात्मक रूप से अस्थिर होगा, असमायोजित व्यवहार करेगा। तो देखिए मैंने सभी जो है वो आपको समझा दिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 18। देखिए क्वेश्चन के माध्यम से आप लोग क्वेश्चन जो है वो कैसे पूछे जाते हैं ये भी आपको समझ में आता है। दूसरा, एक एक क्वेश्चन जो है वह आपके डाउट जो है वह भी क्लियर कर देता है, ठीक है। बालकों के कुसमायोजित होने का कारण होता है अनुवंशिक कारण, स्वभावगत, शारीरिक या उपरोक्त सभी। कई बार ऐसे होता है, देखिए टाइपिंग में मिस्टेक हो जाती है और फ्लो में पढ़ाते हुए मैं भी ध्यान नहीं दे पाती हूँ और वो चीज़ गलत निकल जाती है, लेकिन फिर भी मैं नेक्स्ट वीडियो आता है उसमें देख लेती हूँ, बच्चों के कमेंट से ही पता लग जाता है कि ये चीज़ जो है वो गलत हो गई है, तो उसको मैं सही भी करवा देती हूँ, ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, गलतियाँ होती रहती हैं, तो मुझसे भी होती है गलती, तो मैं लेकिन ठीक करवा देती हूँ, ऐसा कभी नहीं करती हूँ कि उसको छोड़ देती हूँ। तो देखिए मैं भी बहुत ध्यान रखती हूँ, लेकिन कई बार क्या होता है टाइपिंग में गलती होती है और फ्लो में पढ़ाते हुए वो गलती जो है वो नज़र नहीं आती है। तो ऐसा तो आपके एग्जाम में भी होता है कि कई बार आपके क्वेश्चन जो हैं वो गलत आ जाते हैं, दो ऑप्शन जो हैं वो भी सही रहते हैं, जिससे कि आपको बोनस मार्क्स जो है वह मिल जाता है, क्वेश्चन गलत हो जाता है आपके एग्जाम में भी। तो ऐसा ही समझ लीजिए। तो यहाँ आंसर क्या होगा, बालकों के कुसमायोजित होने के कारण होते हैं आनुवंशिक कारण, स्वभावगत, शारीरिक या उपरोक्त सभी। तो यहाँ आंसर क्या रहेगा, यहाँ रहेगा ये सभी जो हैं वह कुसमायोजित होने के कारण होते हैं, ठीक है। आनुवांशिक भी होते हैं यानी हेरिडिटी से भी, स्वभावगत से भी और शरीर से भी वह कुसमायोजित हो सकता है। तो हमने इस चैप्टर में अच्छे से समायोजन कुसमायोजन को समझा, लक्षणों को समझा, क्या होता है टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, फ्रस्ट्रेशन क्या होते हैं, इसको मैंने आपको समझा दिया। तो इसी तरीके से आप लोग तैयारी भी कर रहे हैं, साथ में थोड़े से डाउट जो हैं वो आपके क्लियर यहाँ से भी होते होंगे, मुझे ऐसा लगता है। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट टॉपिक के साथ। हमारी थर्ड यूनिट कंप्लीट हो गई है, अब हम फोर्थ यूनिट का टॉपिक जो है वो करेंगे जो कि अधिगम से संबंधित होगा। आप लोग पढ़ के आइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेस्ट के साथ। Thank you.